Hello guys, welcome to Attitude Academy. I am Shiraj. आज हम बात करते हैं फॉर्म पार्ट की। लेसन नंबर फोर है html का फॉर्म। तो फॉर्म के दो चैप्टर हमने बना रखे हैं, first chapter then second chapter. तो पहले हम फर्स्ट चैप्टर की बात करेंगे। तो देखते हैं फर्स्ट चैप्टर में कौन कौन से टैग हैं फॉर्म के अंदर जो हम यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले फॉर्म के अंदर दे रखा है एलिमेंट्स। तो एलिमेंट्स में दो चीज़ें होती हैं, एक्शन और मेथड। तो एक्शन वाला जो काम है फॉर्म का, वो कराता है हमारा डेवलपमेंट, यानी फॉर्म को एक्शन देना। यानी कि फॉर्म को जब भी हम कोई फिल करते हैं, उसमें कोई भी कॉलम हमारा छूट जाता है तो उसको अगर हम सबमिट करते हैं, कोई भी मैसेज अगर आता है अलर्ट बटन के द्वारा, तो उसे बोलते हैं एक्शन। तो ऐसे ही मेथड में दो ऑप्शन आते हैं, गेट एंड पोस्ट। तो ज़्यादातर हम गेट की जगह पोस्ट का यूज़ करते हैं। कैसे यूज़ करते हैं गेट? गेट में क्या होता है कि जब भी हम कोई अपनी वैल्यू को फिल करते हैं तो वो हमारी सारी वैल्यू यूआरएल में ऊपर शो हो जाती है, और हम पोस्ट का यूज़ करते हैं तो पोस्ट में क्या होता है कि हमारी कोई भी वैल्यू यूआरएल में ऊपर शो नहीं होती। तो देखेंगे अभी प्रैक्टिकल करके कैसे शो होती है और कैसे शो नहीं होती। तो सबसे पहले बात करते हैं एक्शन की। तो एक्शन में आपको दिख रहा है ऊपर यहाँ पे पीएचपी का एक पेज जुड़ा हुआ है फॉर्म में, तो वो काम करती है हमारा डेवलपमेंट। तो अभी हमारा काम डेवलपमेंट का नहीं है, फिलहाल हम डिजाइनिंग वर्क कर रहे हैं। तो डिजाइनिंग में हम गेट मेथड या पोस्ट का यूज करेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं फॉर्म टैग की। तो फॉर्म टैग सबसे पहले मेन टैग है, फॉर्म के अंदर के सब टैग यहाँ पे डिफाइन दे रखे हैं। तो सबसे पहले है हमारा इनपुट टैग। तो इनपुट से हम कोई भी सेल जिसमें हम अपना नेम वगैरह या कोई भी डाटा वगैरह फिल करते हैं तो वो इनपुट के द्वारा बनाते हैं। तो उसके बाद है सेकंड वन टेक्स्ट एरिया। कोई भी मैसेज टाइप करने के लिए हम मैसेज बॉक्स का यूज करते हैं। लेबल टैग हम डिफाइन करने के लिए नेम को, यानी कि कौन से पर्टिकुलर सेल के आगे किस नेम को डिफाइन करना चाहते हैं, वो हम लेबल टैग के द्वारा डिफाइन करते हैं। फिल सेट का वर्क होता है, फिल सेट का मतलब होता है फॉर्म के बाहर एक पूरा ग्रुप create करने के लिए। लीजेंड टैग का यूज होता है कैप्शन नेम, यानी फिल सेट के ऊपर लीजेंड यानी कैप्शन नेम को डिफाइन करने का काम करता है लीजेंड टैग। सेलेक्ट टैग से हम यूज करते हैं ड्रॉप डाउन लिस्ट, यानी कि ड्रॉप डाउन वैल्यू कोई भी हम बना सकते हैं। जैसे हमें select your city, select your name की एक ड्रॉप डाउन लिस्ट बनानी है तो उसका हम यूज करते हैं सेलेक्ट टैग के द्वारा। अब सेलेक्ट टैग के अंदर भी दो टैग होते हैं, एक ऑप्शन ग्रुप होता है, एक ऑप्शन होता है। तो ऑप्शन ग्रुप से क्या होता है, कैटेगरी वाइज लिस्ट बनती है। जैसे मान लो हमने लिखा सिलेक्ट your name, अब नेम में हमने लिख दिया दो कैटेगरी बना ली, एक गर्ल्स की एक बॉय की, या फिर मान लो हमने बना लिया फ्रूट्स की लिस्ट और वेजिटेबल्स की लिस्ट, तो दो तरह की लिस्ट बन जाएगी। तो दोनों तरह की लिस्ट उसमें डिफाइन करने का काम करता है हमारा ऑप्शन। और बटन टैग हमारा सिंपल बटन टैग होता है किसी भी वैल्यू को डिफाइन करने के लिए। अब सबसे पहले बात करते हैं टेक्स्ट एरिया, दिखला रखा है किस तरह से, उसका एग्जाम्पल दे रखा है कैसे बनेगा। सबसे पहले टेक्स्ट एरिया टैग डिफाइन होगा, उसका नेम डिफाइन होगा, Then row then column, कितनी आपको कॉलम में चाहिए, कितने रो में चाहिए, वो एरिया डिसाइड करना है। तो उतना बड़ा वो एरिया आपका रो एंड कॉलम से डिफाइन हो जाएगा। तो इस तरह से टेक्स्ट एरिया डिफाइन होगा। उसके बाद नेक्स्ट वन देखा है आपको यहाँ पे फिल सेट है एंड लीजेंड है। तो फिल सेट से आपको दिख रहा है कि एक बॉर्डर create हो रखा है फॉर्म के ऊपर और लीजेंड से उसका कैप्शन नेम डिफाइन हो रखा है। ऐसे ही फर्स्ट नेम दिख रहा है और फर्स्ट नेम में इनपुट दिख रहा है, जैसे मिक्की लिखा हुआ। देन लास्ट नेम माउस लिखा हुआ है, देन सबमिट बटन बना हुआ है। इस तरह से ही आपका ऑप्शन टैग यूज होता है सिलेक्ट के अंदर, और ऑप्शन वैल्यू ग्रुप वाला इस तरह से यूज होता है। दिख रहा है आपको दो तरह की कैटेगरी बनी हुई है यहाँ पे। इस तरह से आप कोई भी एक्स वाई जेड बना सकते हैं। देन बटन, कोई भी अलर्ट मैसेज देने के लिए हम बटन का यूज करते हैं। जैसे हमने लिखा button type button, on click यानी कि बटन पर क्लिक करने पर अलर्ट मैसेज कौन सा है, हेलो वर्ल्ड। यहाँ पे आप एक्स वाई जेड कुछ भी टाइप कर सकते हैं। देन क्लिक मी यानी कि यहाँ पे हम कोई भी नाम लिख सकते हैं, कुछ भी नाम दे सकते हैं बटन का। देन बटन टैग क्लोज हो जाएगा। तो इस तरह से हमारा बटन बन जाएगा अलर्ट बटन। जैसे ही हम उस बटन पे क्लिक करेंगे या प्रेस करेंगे वैसे ही वो मैसेज हमारे सामने आएगा जो हमने उसमें ब्रैकेट में लिखा था हेलो वर्ल्ड। ठीक है, अब हम इसका प्रैक्टिकल करके देखते हैं किस तरह से इसका प्रैक्टिकल यूज होता है। तो खोल लेते हैं हम अपना सॉफ्टवेयर ड्रीम वीवर या कोई भी एक्स वाई जेड जो भी सॉफ्टवेयर आपके पास है वो आप खोल लेते हैं। तो सबसे पहले html को यहाँ से ओपन कर लेंगे, देन html आपका ओपन हो जाएगा। अब आ गया आपका टाइटल। टाइटल में जो भी आप नाम डिफाइन करना चाहते हैं अपनी मर्जी से, फॉर्म हमने डिफाइन कर लिया, फाइल को हमने कंट्रोल एस से सेव कर दिया। अब जहां पर भी हमको फाइल सेव करनी है वहां पर हमने फाइल सेव कर दी। अब हम बॉडी में सबसे पहले वर्क शुरू करते हैं। तो वर्क में हम सबसे पहले टैग ऑन करेंगे अपना फॉर्म टैग ओपन करेंगे तो आपको पर्टिकुलर ऑरेंज कलर से दिखेगा, देन क्लोज कर देंगे टैग को। अब टैग के अंदर सबसे पहले हम यूज करेंगे लेबल टैग। अब लेबल टैग हमने सबसे पहले ले लिया। अब लेबल टैग हमने ओपन करा और यहाँ पे लिख दिया जैसे फर्स्ट नेम, जैसे कोई फॉर्म बना रहे हैं हम तो यहाँ पे हमने लिख दिया फर्स्ट नेम, देन सेव करा, कंट्रोल से सेव करा, फाइल अपडेट हो गई। अब फाइल को डायरेक्ट यहाँ से प्रीव्यू देखने के लिए या फिर ब्राउजर पे ओपन करने के लिए यहाँ से क्रोम पे जाने के लिए प्रीव्यू टू इन क्रोम पे क्लिक कर देंगे। तो इस तरह से फाइल हमारी ओपन हो जाएगी ब्राउजर पर। तो यहाँ पे लिखा दिख रहा है आपको फर्स्ट नेम। अब फर्स्ट नेम की वैल्यू जो है फिल करने के लिए हमें यहाँ पे एक बॉक्स चाहिए। तो बॉक्स बनाने के लिए हमें यूज करना पड़ेगा इनपुट का। तो अब यहाँ पे हम यूज करेंगे इनपुट टाइप। अब जो ये टाइप के आपको दिख रहे हैं बटन, चेक बॉक्स, ये सब एट्रीब्यूट्स हैं, टाइप के एट्रीब्यूट। इनमें से कुछ एट्रीब्यूट्स फर्स्ट चैप्टर में है और देन कुछ सेकंड चैप्टर में है। तो दोनों को मिला के ही बनाया गया है first chapter and second chapter, क्योंकि काफी बड़ा टॉपिक है फॉर्म। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, उसके अंदर कुछ टाइप करना है। टाइप करने के लिए हम यहाँ से लेंगे टेक्स्ट, देन वैल्यू ले सकते हैं आप, देन एक नेम ले सकते हैं कि आप क्या कर रहे हैं। तो हमने कहा एफ नेम, यहाँ पे कुछ भी वैल्यू डिफाइन कर सकते हैं आप। और एक होता है प्लेस होल्डर वैल्यू को डिफाइन करने के लिए, तो हमने यहाँ पे दे दिया फर्स्ट नेम, पूरा लिख दिया या शॉर्टकट में लिख अपनी मर्जी से। वैल्यू को फिलहाल ब्लैंक छोड़ दिया, देन सेव करा।
चला के देखेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे फर्स्ट नेम की दिखने लगेगा। तो अभी ये हाइट दिख रहा है, तो जैसे आप यहाँ पे, क्योंकि ये प्लेस होल्डर की वजह से हाइट दिख रहा है थोड़ा सा लाइट कलर का। अब जब भी हम यहाँ पे अपना नाम टाइप करेंगे तो, तो ऑटोमेटिक वो चला जाएगा और ये आ जाएगा। जैसे हम पेज को रिफ्रेश करेंगे तो वो वापस आ जाएगा। पर अगर आपने प्लेस होल्डर को ब्लैंक कर दिया और वैल्यू को फिल कर दिया, यहाँ से वैल्यू को फिल कर दिया और प्लेस होल्डर को कर दिया आपने ब्लैंक, तो क्या होगा, बाय डिफॉल्ट पहले से ही वहाँ पे नाम लिखा हुआ रहेगा फर्स्ट नेम। फिर आपको क्या करना पड़ेगा, जब दूसरा फॉर्म भरेंगे किसी और का आप, तो पहले उसको रिमूव करना पड़ेगा, जब जाके आप कोई नाम वहाँ पे टाइप कर पाएंगे। तो इसलिए हम ज़्यादातर वैल्यू को यहाँ पे ब्लैंक कर देते हैं और प्लेस होल्डर को फिल कर देते हैं। तो यहाँ पे इस तरह से दिखता है लगभग लगभग हाइड हुआ हुआ नाम। जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे ऑटोमेटिक कुछ भी टाइप करेंगे तो वो ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया आपका फर्स्ट नेम। ऐसे ही मैं इसको कोड को यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ सिलेक्ट करके, देन यहाँ से कॉपी कर लेते हैं कंट्रोल सी से। और जहाँ पर चाहिए वहाँ पे पेस्ट पेस्ट देन पेस्ट। अब यहाँ पे हम लिख सकते हैं अपनी मर्जी से कुछ भी, जैसे हमें चाहिए तो लास्ट नेम, तो यहाँ पे हमने टाइप कर दिया लास्ट नेम, टाइप में भी टैक्सी रहेगा और यहाँ पे एफ की जगह कर दिया मैंने एल नेम यानी कि लास्ट नेम, और यहाँ पे भी डिफाइन कर दिया लास्ट नेम। ऐसे ही अब नेक्स्ट वाले में मैंने कर दिया फादर नेम, देन यहाँ पर भी कर दिया, शॉर्टकट लिखा है तो एफ नेम या पूरा लिख सकते हो आप फादर्स नेम, और देन यहाँ पर भी डिफाइन कर दिया प्लेस होल्डर में फादर्स नेम। ठीक है, लास्ट वाले में मैंने डिफाइन कर दिया mobile number, mobile number, then यहाँ पर भी डिफाइन कर दिया लेबल के अंदर भी मोबाइल नंबर, देन सेव करके चला के देखा तो कैसे आ गया डाटा हमारा, इस तरह से आ गया अभी। तो अब हम चाहते हैं कि ये डाटा हमारा वर्टिकली ना आए, हॉरिजॉन्टल आए। तो ठीक है, तो इसको हम देख लेते हैं एक बार। तो हमने यहाँ से सही कर लिया एक बार इसको, नंबर, देन अभी डाटा हमारा इस तरह से आ रहा है। तो अब इसको हमें चेंज करना है, तो यहाँ से हम जहाँ पर भी हमें लाइन तोड़नी है वहाँ पर हम लगा देंगे बी आर टैग। शॉर्टकट की होती है बी आर की ड्रीम के अंदर शिफ्ट एंटर, तो हमने एक लगा लिया, उसी को हम कॉपी कर लेंगे और जहाँ जहाँ पर भी हमें लगाना है लाइन के लास्ट में वहाँ पे जाके हम पेस्ट कर देंगे कंट्रोल वी से। कॉपी कर लिया हमने कंट्रोल सी से और यहाँ पे अब हम पेस्ट कर रहे हैं। अब चला के देखें तो डिजाइन कैसा आ रहा है, इस तरह से आ रहा है अभी। तो हम चाहते हैं कि थोड़ा खुला खुला है तो एक एक बी आर टैग और लगा देंगे वन बाय वन हर इनपुट के बाद। तो लगा दिया, देन सेव करा, चला के देखा तो डाटा कुछ इस तरह से आ गया। अब इस डाटा में हमने सबसे पहले first name, last name, father name, mother name सब ले लिया। अब मोबाइल नंबर है तो मोबाइल नंबर मैं टाइप कर रहा हूँ तो मोबाइल नंबर मेरा टाइप होता ही जा रहा है। तो मुझे चाहिए इसकी लिमिट लगानी है, तो लिमिट लाने के लिए मैं क्या करूँगा, इसी में इनपुट के अंदर प्लेस होल्डर के बाद इन्वर्टेड कॉमा के बाद मैं लगा दूंगा मैक्स लेंथ, कितने काउंट करने हैं मुझे, टेन करने हैं, ट्वेल्व करने हैं, वो आपकी रिक्वायरमेंट है, जितना आप लगाना चाहें तो उतना लगा देंगे। मैक्स लेंथ अब हम टाइप करेंगे तो ये टेन तक जाएगा, टेन से आगे नहीं बढ़ेगा, ठीक है। अब बात करते हैं सबमिट करने की फॉर्म को। तो सबमिट करने के लिए अब हम यहाँ पे बनाते हैं सबमिट बटन। तो बटन बनाने के लिए हम सबसे पहले यूज़ करेंगे इनपुट टाइप, ये एट्रीब्यूट है सारे इनपुट के, टाइप, तो ये सारे एट्रीब्यूट यहाँ पे दिख रहे हैं आपको, शो हो रहे हैं। तो इनमें से हम जो भी अब यूज़ करेंगे वो यहाँ पे आता रहेगा। तो फिलहाल हमें चाहिए सबमिट, तो हमने यहाँ पे सबमिट ले लिया। देन वैल्यू जो हम फिल करेंगे अब यहाँ पे कैप्स लॉक में करेंगे तो बटन हमारा कैप्स लॉक में दिखेगा, और स्मॉल में लेंगे तो बटन हमारा स्मॉल्स में दिखेगा। देन टाइप कर दिया, चला के देखा तो यहाँ पे सबमिट बटन आ गया। अब हम कोई भी डाटा यहाँ पे फिल करते हैं, फर्स्ट नेम, लास्ट नेम जो भी आपका है वो यहाँ पे आप फिल करेंगे इस तरह से, फादर्स नेम जो भी है और मोबाइल नंबर आपका जो भी है वो यहाँ पे टाइप करेंगे, देन सबमिट करेंगे। तो आपका डाटा भी कहाँ पे शो हो रहा है सारा दिख रहा है आपको, यहाँ ऊपर यूआरएल में शो हो रहा है जो भी डाटा आप फिल कर रहे हैं, क्योंकि अभी हमने मेथड का यूज़ नहीं किया था। तो अब हम क्या करेंगे, फॉर्म के अंदर यहाँ पे मेथड लगाएंगे और मेथड में हम यूज़ करते हैं ज़्यादातर पोस्ट। देन सेव करेंगे, चला के देखेंगे अब डाटा को, इसे एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं पेज को, कंट्रोल आर। अब हम यहाँ पे कोई भी नाम टाइप करेंगे अपना, आ गया। अब यहाँ पे कोई भी फिलहाल मोबाइल नंबर फिल कर दिया। देन अब सबमिट कर रहे हैं तो अब क्या होगा, वैल्यू सीधा सबमिट होगी, ऊपर यूआरएल में शो नहीं होगी। तो इसलिए गेट एंड पोस्ट में दोनों में से हम एक वैल्यू लाते हैं ज़्यादातर पोस्ट की, गेट लाएंगे तो सेम शो करता है ऊपर यूआरएल में, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट वन आता है टेक्स्ट एरिया, यानी कि मैसेज बॉक्स टाइप करने के लिए। तो हमने उसके लिए लगा लिया सबसे पहले लेबल टैग और लिख लिया मैसेज, देन टाइप कर लिया मैसेज बॉक्स को, देन लेबल टैग बंद कर दिया और लगा दिया यहाँ पे टेक्स्ट एरिया टैग ओपन करा और टेक्स्ट एरिया टैग क्लोज कर दिया। फिलहाल अभी देखेंगे तो डमी कैसे दिखेगी, इस तरह से दिखेगा अभी टेक्स्ट एरिया कंटिन्यू करते के साथ ही इस तरह से। तो अभी ये बहुत छोटा बॉक्स आ रहा है तो हमें थोड़ा सा बड़ा बॉक्स चाहिए। तो हम क्या करेंगे इसके लिए, अब बताया था मैंने आपको पीपीटी में समझाया था, टेक्स्ट एरिया के अंदर जाएंगे टैग के अंदर और वहाँ पे लिखेंगे कॉल्स, कितनी कॉल्स में चाहिए, तो कॉलम हमें चाहिए लगभग लगभग फिफ्टीन। देन रोज, रोज कितनी चाहिए हमको, हमने कहा टेन। देन सेव कर दिया। लाइन को तोड़ने के लिए जहाँ से लाइन तोड़नी थी आपको वहीं पे हमने बी आर टैग डिफाइन कर दिया वन बाई वन इस तरह से। देन सेव कर दिया, चला के देखा तो डाटा इस तरह से आपका बॉक्स बन जाएगा जितना बड़ा हमने बनाया था। अब इसके अंदर हम कोई भी मैसेज टाइप कर सकते हैं जितना मर्जी बड़ा वो होता जाएगा टाइप, ठीक है। रिफ्रेश कर देंगे कंट्रोल आर, इस तरह से पेज हमारा रीलोड हो जाएगा, ठीक है। टेक्स्ट एरिया समझ में आ गया। उसके बाद हम बात करते हैं उसके बाद बात करते हैं अब हम फिल सेट की। फिल सेट का हम कैसे यूज़ करते हैं, तो सबसे पहले हम यहाँ से फिल सेट टैग ले लेंगे। तो यहाँ से फिल सेट का मतलब होता है ग्रुपिंग, यानी कि सारे टैग जितने भी हमने यूज़ करें फॉर्म के अंदर वो सारे हमारे ग्रुप के अंदर एक बॉर्डर के अंदर सेट हो जाएं। तो यहाँ पे हमने फिल सेट टैग ओपन कर लिया फॉर्म टैग के जस्ट नीचे, और जहाँ पे फॉर्म टैग हमने लास्ट में बंद किया था उससे पहले इसको जाके क्लोज कर दिया। Then save करा, चला के देखा तो इस तरह का बॉर्डर डिफाइन हो गया, this one. ठीक है, तो इस तरह से हम वन बाय वन बना सकते हैं। ऐसे ही आपका आता है अगला टैग लीजेंड टैग। तो लीजेंड टैग फॉर्म के ऊपर कैप्शन नेम देने के लिए, तो जहाँ पे हमने फिल सेट टैग ओपन किया था वहीं पर हम लगाएंगे लीजेंड टैग ओपन करेंगे, और जो भी फॉर्म का नाम देना है हमने का माई पेज दे दिया फॉर्म का नाम, then close कर दिया। चला के देखा तो इस तरह से वो कैप्शन नेम शो हो जाएगा आपका लेफ्ट हैंड साइड पे। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट आता है आपका ऑप्शन, यानी सिलेक्ट के अंदर जो बताया था मैंने आपने ऑप्शन लिस्ट बनेगी। तो अब हमें लिस्ट बनानी है ऑप्शन की, तो कैसे बनाएंगे ऑप्शन की लिस्ट, यहाँ पे सिलेक्ट टैग ओपन करेंगे सबसे पहले और सिलेक्ट टैग को सबसे पहले क्लोज करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट वन लेंगे, अगर सिंपल लिस्ट बनानी तो ऑप्शन से बनाएंगे। लिख लिया हमने select your name, then close कर दिया ऑप्शन। उसके बाद सेकंड ऑप्शन ले लिया। अब जो भी नाम डिफाइन करने हैं आपको वो हम यहाँ पे नाम डिफाइन कर लेंगे। Then next नाम ले लेंगे ऑप्शन के अंदर, जो भी हमें नाम टाइप करने हैं वो टाइप हम करते जाएंगे नाम। यहाँ पे ऑप्शन के अंदर वन बाय वन डिफाइन करते जाएंगे। तो इस तरह से हमने नाम डिफाइन कर लिया फिलहाल थ्री, then save कर लिया फाइल को, चला के देख रहे हैं रीलोड पेज। तो इस तरह से यहाँ पे लिखा हुआ गया सिलेक्ट your name, ये ड्रॉप डाउन वैल्यू बन गई आपकी। क्लिक करने पे इस तरह से वो ड्रॉप डाउन बॉक्स खुल रहा है। पर अभी क्या हो रहा है कि फर्स्ट वन यहाँ पे लिखा रहा है ऊपर सिलेक्ट your name, जब हम इसको क्लिक कर रहे हैं तो यहाँ पे चार ऑप्शन आ रहे हैं आपके पास, select your name, Geeta, Ram और साहिल। पर हम चाहते हैं कि सिलेक्ट your name जो है वो ऊपर टॉप में यहाँ पे सिर्फ फ्रंट में लिखा हुआ देखिए, वैल्यू में शो ना हो। तो इसको यहाँ पे क्या करेंगे, इसको हाइड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे ऑप्शन में जाकर हम लगाएंगे यहाँ पे हिडन, वैल्यू को ब्लैंक छोड़ देंगे हिडन की, then refresh करेंगे, then चला के देखेंगे तो सबसे ऊपर लिखा हुआ है सिलेक्ट your name, नीचे सिर्फ तीन वैल्यू आ रही जो उनसे भी आपको लेनी है, then वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं इस तरह से। अब बात करते हैं ऑप्शन ग्रुप की। तो ऑप्शन ग्रुप हम कैसे बनाएंगे, सेम तरीके से बनेगा, देख लेते हैं कैसे बनेगा। फिर से दोबारा से हमने सिलेक्ट टैग ओपन किया, then select tag close किया। उसके बाद हम सबसे पहले लेंगे यहाँ पे ऑप्शन ग्रुप, इसमें डिफाइन करेंगे लेबल। अब ऑप्शन हम किसका बना रहे हैं, हमने कहा बॉय का ऑप्शन बना रहे हैं पहला। अब यहाँ पे सिंपल लिस्ट बनानी पड़ेगी, तो फिर से लेंगे हम यहाँ पे सिंपल ऑप्शन। अब पहला नाम जो भी है बॉय का वो डिफाइन कर लेंगे राम, then दूसरा नाम जो भी डिफाइन करना है बॉय का वो डिफाइन कर लेंगे साहिल, then option group को क्लोज कर देंगे। फिर सेकंड वन ऑप्शन बनाने के लिए फिर दोबारा से ऑप्शन ग्रुप ओपन करेंगे, then label tag लेंगे, then define कर लिया हमने गर्ल।
Then define कर लिया, देन क्लोज कर दिया। उसके बाद ऑप्शन ग्रुप को क्लोज कर दिया। इसके अंदर फिर डिफाइन कर देंगे सिंपल ऑप्शन। तो पहले नाम रख दिया गीता, इस तरह से। दूसरा ऑप्शन ले लिया कोमल, देन क्लोज कर दिया। सेव करी फाइल को, चला के देखा डाटा किस तरह से बन के आया, हमारा रिजल्ट इस तरह से आ गया। फिलहाल फर्स्ट में सेम लिखा आ रहा है बॉय एंड गर्ल, दो हेडिंग है आपकी और उसके अंदर दो दो उनके सब मेन्यू है। इस तरह से आप ड्रॉप डाउन वैल्यू बना सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि सिलेक्ट योर नेम ऊपर लिखा हुआ है तो फिर आप वही करना पड़ेगा आपको। सबसे पहले आप ऑप्शन ग्रुप के अंदर डिफाइन कर लेंगे ऑप्शन, ऑप्शन के अंदर आप यहाँ पे डिफाइन कर देंगे सिलेक्ट योर नेम, जो भी आपका नाम है वो यहाँ पे हम डिफाइन कर देंगे। और इसको हाइड करने के लिए यहीं पे ऑप्शन के अंदर हम लगा देंगे हिडन, इस तरह से। देन सेव करेंगे, चला के देखेंगे डाटा तो फिर से लिखा हुआ सेम सिलेक्ट योर नेम। जब क्लिक करेंगे तो दो हेडिंग खुल जाएंगी और ये सिंपल है तो इस तरह सिंपल दिखेगी। तो दो तरह की हमारी ड्रॉप डाउन वैल्यू लिस्ट बन जाती है। ठीक है, ठीक है, लेसन नंबर फर्स्ट यहाँ तक कंप्लीट हो गया। अब हम नेक्स्ट वीडियो में इसका लेसन नंबर टू देखेंगे। आई होप कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। Good day, bye bye.